सुनील भाई साहब आपके पास दो तीन मेरे मन में प्रश्न है। एक तो इस पे भी एक वक्तव्य आप दे दीजिएगा, लेकिन एक दो प्रश्न और हैं। जो जो कल प्रमोद का कहना है कि जैसा हम लोग को समझाया जा रहा है कि वो बड़ी इकॉनमी, हम छोटी इकॉनमी, लेकिन आपको बड़ी इकॉनमी बनने के लिए आपको सेना को भी मजबूत करना होगा। दुनिया का कोई भी भी जो देश जो आर्थिक रूप से संपन्न हुआ उसकी उसकी सेना बहुत संपन्न रही और जो मॉडर्न उसमें। तो एक तो मुझे ये समझ में नहीं आता है कि आप उनकी कॉस्ट पे क्यों कहते हैं। एक एक तो ये बात आपसे प्रश्न है। उसके अलावा जो ये जो डिसमेंटल किया गया है हमारा मेजर शैतान सिंह मेमोरियल को, इस पे भी आप दीजिएगा कि एक चीज छोटी सी और आपसे पूछ लूं, मुझे एक चीज का प्रश्न का आंसर और नहीं मिलता है। 16 दिसंबर 1971 हमारा विजय दिवस है, 50 साल पूरे हुए थे 2021 में, नाम नहीं लिया गया था। मतलब मैं किसी धार्मिक चीज का नाम नहीं ले रहा हूं, वो फिर बिना बात के एक, एक कंट्रोवर्सी कह लीजिए आप, एक बतंगड़ बनता है। उससे बड़ा कोई पर्व इस देश के लिए नहीं हो सकता। हम 15 अगस्त 26 जनवरी के बाद अगर किसी पर्व को मना सकते हैं तो हमारे हिसाब से तो वो 16 दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ इकहत्तर की जीत थी। आपने एक एडवर्टीजमेंट देखा इस साल का, मैं मुझे दुख हुआ कि भाई 1971 में ये देश जीता था, इंदिरा गांधी थोड़ी जीते थी, ये देश जीता था। आप केवल इसलिए कि वो इंदिरा गांधी का नाम कहीं ना कहीं आ जाएगा, ये इतना संकीर्ण कैसे हो सकते हैं? मैं इस पे भी सुनील जी एक आपसे टिप्पणी चाहूंगा। पहले आप लेकिन रेजांगला में जो मेरे शैतान सिंह के साथ हुआ उस पर पहले बोलिए।
धन्यवाद आनंद जी। रेजांगला में जो कुछ भी हुआ उसको तो स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। यह बात जो सामने आई तो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का एक ट्वीट आया और उसके पहले जो लद्दाख पर्वतीय विकास परिषद के एक खेमचोक जो के सदस्य हैं, उनका एक इंटरव्यू आया, जिन्होंने बात कही कि बफर जोन बनाने की वजह से जो मेमोरियल था शैतान सिंह का वो हटा दिया गया है और वहां अब उस इलाके में भारतीय सेना और यहाँ तक कि चरवाहे वगैरह के जाने के पे प्रतिबंध लग गया है। ये दो घटनाएं हुई जिससे पूरा का पूरा प्रकरण सामने आ गया। और अभी तक इसमें सबसे दुखद पक्ष है कि सरकार की ओर से, सेना की ओर से, स्थानीय जम्मू कश्मीर सरकार की ओर से कुछ भी नहीं कहा जा रहा है कि वास्तविकता क्या है। और जो तथ्य रखे जा रहे हैं वो एकदम अलग अलग है। जो खेमचेक स्टेंजिन ने जो कहा है वो कहा, उन्होंने मेजर शैतान सिंह के मेमोरियल के बारे में कहा है कि वहां जो बना था उसको हटाया गया है। ये बता रहे हैं कि जहां 140 सैनिकों के मेमोरियल जो बाद में बना उसके उसको लेकर के बात कर रहे हैं। दोनों अलग समय बने और दोनों के अलग अवसर भी थे, दोनों का दोनों के बीच में कोई तालमेल नहीं है। आप कम से कम देश को जो सच्चाई है ये बताने की जरूरत है। और दूसरी चीज कि इस तरह की घटनाओं से निश्चित रूप से सेना के ऊपर और जहां सेना में जो लोग कर, रहे हैं उनके मनोबल पर मनोबल पर असर पड़ता है।
लेकिन अगर आप अग्निवीर योजना के पोषक हैं तो निश्चित रूप से हो सकता है कि आपको इस तरह की घटनाएँ असर न डालती हो। आप ये सोचते हो कि नहीं अ, म, म, दो देशों के बीच में जो समझौते हो रहे हैं वो देखिए, ये सबसे बड़ा, सबसे बड़ी चीज होती है जो दोनों कर्नल साहबान ने कहा, वो होती है कि आपके अंदर उत्साह कितना है, आप कितनी प्रतिबद्धता के साथ आप लगे हुए हैं। वियतनाम की सेना ने यूएस की सेना को बाहर कर दिया था साहब, हमारे आपकी स्मृतियों में है ये। वियतनाम कहीं ठहरता नहीं यूएस के सामने, लेकिन वहाँ के सैनिकों ने यूएस की सेना को वहाँ देश छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया। वो कुछ और ऐसे नहीं थे कि हमारे यहाँ तो जो रजांगला में हमारे सैनिक थे छह फुट आठ फुट के लोग थे, जिन्होंने जो अनिल जी ने बताया कि अपने हाथ से दो सैनिकों को उठा के से लड़ा दिया। आप वियतनाम, आप वियतनामियों को देख लीजिए, एक सेना का एक जज्बा होता है और इसीलिए हमारे, हम लोगों के मन में, सामान्य देशवासियों के मन में सैन्य कर्मियों के प्रति कितना सम्मान होता है। आप किसी भी सेना के, के जवान को देख लीजिए, छोटे बच्चे हाथ उठा देते हैं क्योंकि उनको उनके यश का, उनके गौरव का, उनके पराक्रम की जानकारी होती है, वो पढ़ते रहते हैं इन चीजों को और वही उनको प्रेरित करती है। ये जो घटना, इसमें इस घटना को तो किसी भी तरह से स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। और मैंने इतने लंबे समय के बाद, मैंने 2020, 2021 में से घटनाएँ होती रही और किसी को आप पता नहीं चलने दे रहे हैं। और अगर वो लद्दाख हिल काउंसिल के सदस्य ने बात ना कही होती तो लोग, सामान्य लोगों को तो जानकारी भी नहीं होती कि क्या कर दिया आपने। और अगर आप एक कर दूसरी चीज की आपने जो बात सही कही कि वहाँ के जो एस डी नित्या साहब थे, वहाँ के एसपी थे लद्दाख के, उन्होंने इसी साल, इसी साल जनवरी में जो पुलिस कर्मियों का सम्मेलन हुआ था उसमें इस बात को कहा कि 40 में से 26 पर सेना का नियंत्रण खत्म हो गया है जो हमारे स्टेशन है। ये भी नहीं है कि ये बात केवल कुछ स्थानीय लोग या कुछ राजनीतिक लोग कह रहे हैं, वो तो एक साल पहले इस बात को बता चुके हैं कि हम पीछे हटते चले गए हैं और हमारा नियंत्रण वहाँ से खत्म हो गया। और इस तरह से आप एक तरफ सेना मेमोरियल बनाने की बात करते हैं कि साहब अभी तक किसी ने नहीं किया, हमने सेना मेमोरियल बना दिया, और दूसरी तरफ जो बनी बनाई चीजें हैं और वो चीजें जिन्हों जिसको उस रेजिमेंट के, कुमाऊं रेजिमेंट के लोगों ने बनाया। और सोचिए कि मेजर शैतान सिंह सा कितना बहादुर आदमी, जो अच्छा उनके ऊपर एक दो किताबें नहीं, कई किताबें लिखी गई हैं, कई लोगों ने उनकी किताब, मतलब मुझे जानकारी नहीं, मुझे देखना शुरू किया तो एक, एक मेजर के ऊपर, मतलब जो आदमी सेना अध्यक्ष भी नहीं था, जो कमांडिंग अफसर भी नहीं था, जीओसी भी नहीं था, सीओ भी नहीं था, सिंपली मेजर, और उसके ऊपर आधा दर्जन से अधिक किताबें लिखी गई। एक से एक लोगों ने किताबें लिखी हैं, सेना के लोगों ने, सेना के बाहर के भी लोगों ने। और पूरे हरियाणा के इलाकों में, के इलाके में कितनी उस व्यक्ति की प्रतिष्ठा रही है। उनके माने इसी, इसी लड़ाई में, जिस लड़ाई में उन्होंने शहादत पाई, ये कहा कि उनकी स्वीकृत छुट्टी के बावजूद भी वो नहीं जा पाए और चंडीगढ़ से जाकर के उनको वापस जाना पड़ा और कहा कि नहीं कोई बात नहीं, छुट्टी से ज्यादा महत्वपूर्ण है कि हमारे, हमारे, हमारी जो जिम्मेदारी है।
उसका निर्वाह करना ज़रूरी है। ये इस इस तरह के गौरव वाले व्यक्ति के के साथ, उसके मेमोरियल के साथ इस तरह का खिलवाड़ और अगर आपको कुछ हासिल हुआ हो, अगर चलिए आप कुछ समझौता करते हैं और उसमें आपका गौरव बढ़ता हो या आपको कुछ हासिल हो रहा हो, वो भी नहीं है। और आप लगातार इस बात से इनकार करते जा रहे हैं कि आ, म, सेना का कोई अतिक्रमण, चीन का कोई अतिक्रमण हमारे क्षेत्र में नहीं हुआ, और जबकि स्थानीय लोग इसके विपरीत बात कर रहे हैं। उन्नीस सौ बासठ इकसठ की लड़ाई की बात आप करते हैं और तत्कालीन सरकार की आलोचना करते हैं। आज के आज की जो स्थितियाँ हैं वो कैसी हैं, उनके बारे में कौन टिप्पणी करेगा? ये अगर आप राजनीतिक नजरिए से देखेंगे तो ये और ये, ये तर्क लागू नहीं होता कि कौन कितनी बड़ी अर्थव्यवस्था है, कौन कितनी बड़ी अर्थव्यवस्था नहीं है। हमने इकसठ की लड़ाई, बासठ की लड़ाई हमने आपने नहीं देखी है, लेकिन यूएस और वियतनाम की लड़ाई तो हमने देखी है, उसका इतिहास हमारे आपके सामने हुआ है। इस, इस यह, यह देश के प्रति, के प्रति एक लगाव सैनिकों का होता है, उसके, उसके परिणाम से आप जीतते हैं चाहे हारते हैं। नौकरी के बूते आप जीतते हारते नहीं है। तो इस और इस तरह के जो प्रेरणादायक स्थल हैं उनको तो किसी कीमत बचानी चाहिए, इसके लिए कुछ भी बलिदान देना पड़ेगा, हम इसको नहीं हटाएँगे। और क्या आप दुनिया के जो तमाम देश हैं वो इस तरह के समझौते करते हैं क्या? कोई नहीं करता, करते नहीं, हम वहां रहेंगे। अगर सरकार ये कहती है कि सेना का एक मेमोरियल जरूरी है, तो वो मेमोरियल क्यों नहीं जरूरी है? क्यों नहीं आपने उसको हटाने दिया? और अगर आपने हटाने दिया तो अगर आपने हटाया, किन कारणों से हटाया, और अभी तक आपने उसको लोगों को विश्वास में लेने की कोशिश क्यों नहीं की? और वही राजनीतिक नजरिए का ही परिणाम है आनंद जी, जिसे आपने कहा कि विजय दिवस के बारे में। विजय दिवस का तो इतना बड़े पैमाने पर आयोजन होना चाहिए कि इस देश के एक नागरिक को इसका गर्व हो। और आप याद कीजिए उस दौर में उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद की मानी एक नई पीढ़ी आ गई है जिसने उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई को देखा नहीं है, मुक्तिवाहिनी के संघर्ष को नहीं देखा है, शरणार्थियों के बड़े सैलाब को नहीं देखा है। उनको अपने उस इतिहास की जानकारी होनी जरूरी है कि किस तरह से भारतीय सैनिकों ने किन स्थितियों में लड़ करके और एक, एक युद्ध को, को जीता और जो एक नए देश का गठन कर दिया। उस देश बांग्लादेश के सर, की जनता, बांग्लादेश की सरकार, हमारी सेना, तत्कालीन राजनीतिज्ञों और भारत देश के प्रति कितने कृतज्ञ होते हैं, और हम उनका नाम नहीं लेना चाहते। या ये अच्छा कुछ कुछ भी निर्णय के लेने के पहले व्यक्ति को ये जरूर सोचना चाहिए कि आप किस तरह की विरासत छोड़ रहे हैं, आने वाली पीढ़ी को क्या संदेश दे रहे हैं। क्या ये संदेश देना होगा कि हमारे जो वीर साहब शहीद सैनिक रहे हैं उनके प्रति हमारा रवैया क्या है? हम अपने राजनीतिक हितों के लिए कुछ भी बलिदान कर सकते हैं, किसी को भी बुला सकते हैं। और क्या इस तरह के इस तरह की विरासत देशवासियों को प्रेरित कर सकती है क्या? ये एक पूरा ये पूरा का पूरा घटनाक्रम, अगर ये, ये पूरी बातें मुझे लगता है कि खड़गे साहब का ट्वीट नहीं आया होता और वो जो लद्दाख विकास परिषद के, पर्वतीय विकास परिषद के सदस्य हैं स्टेंजिन, उनका इंटरव्यू ना आया होता डेली आप अखबार में तो लोग लोगों को पता भी नहीं चलता, किसको पता है। आप चीन के घुसपैठ की बात कीजिए, सरकार कुछ बोलती ही नहीं है। ये एक एक, एक, एक इन, इन चीजों को राजनीति से ऊपर उठ करके देखने की आवश्यकता होती है, और अगर आप नहीं देखते हैं तो निश्चित रूप से एक अच्छी विरासत आप नहीं छोड़ते।
जी।
जी।
सुनील भाई साहब, आपसे एक चीज पूछ लूं, जितना मुझे पता है, कर्नल अमरिंदर जो कैप्टन अमरिंदर माफ कीजिएगा, जो पंजाब के मुख्यमंत्री बने थे, जितनी मेरी नॉलेज है, जितना मैं मुझे पता है, उन्होंने एक जियो निकलवा दिया था कि अगर कोई फौजी, द ओनली स्टेट जहां पे फौजी को ऑफिशियली सैल्यूट करना है पुलिस वाले को, जो एक जियो निकला हुआ है, the only state in India, और वो फौज फौज के थे, उनको ये समझ में आता था। हमारे यहाँ क्या है कि हमारे यहाँ फौज के कर्नल साहब को मैं सिर्फ इसलिए जानना चाहता हूं कि उससे शराब और रम मुझे किसी तरह से मिल जाए, वो जुगाड़ शराब और रम किसी तरह से मिल जाए तो उसके आगे पीछे घूमता रहता हूं। मुझे इसलिए नहीं घूमता हूं कि मेरे लड़के को एसएसबी में भेजना है तो जरा गाइड कर दो, जरा बता दो भाई कुछ है, क्या हो सकता है क्या नहीं है, मोटिवेट कर दो, क्योंकि मुझे तो अपने लड़के को अमेरिका भेजना है, इनसे क्या मतलब है, ये तो अपना कराए अपना कराए फौज के। अच्छा, और जन मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं सुनील जी आपको ये नहीं लगता है कि फौजी को वो इज्जत नहीं दी जाती? पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी में बाई लॉ इस देश में झंडा केवल फौज का ही आदमी फहराएगा, जो रिटायर्ड वहां का है उसको बुलाइए, कम से कम शहर में दस हजार जगह झंडे फहराए जाते हैं, चाहे विद्यालय हो चाहे कुछ हो। आप लॉ बना दीजिए कि ये कोई ये डीएम साहब और एसपी साहब और फलाना नेता और फलाना पार्षद और फलाना मेयर नहीं करेगा, it has to be only officer, और उसकी लिस्ट बना दी, डेकोरेटेड ऑफिसर होगा, फिर ये ऑफिसर होगा, फिर ये होगा। अगर कोई डेकोरेटेड जवान है तो पहले उसका हक है, वो वहां जनरल साहब भले ही रहते हो। मैं थोड़ा इस पे एक छोटा सा एक आपका वक्तव्य लेके फिर खत्म करेंगे।
नहीं, मैं आनंद जी थोड़ा सा आपसे असहमत हूं। मेरा अपना मानना है कि सोसाइटी एट लार्ज में सैन्य कर्मियों का बहुत सम्मान है। अभी उन्होंने अपना सम्मान खोया नहीं है। ये मैं मेरा मैं व्यक्तिगत अनुभव से भी आपसे कर सकता हूँ। यह जरूर है कि संस्थागत व्यवस्थाएं इस तरह की नहीं है जिसकी आप बात कर रहे हैं, इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स नहीं है, बिल्कुल नहीं। और यह एक कमिटमेंट मैं मैं अपने निजी अनुभव से कर सकता हूँ। एक इलाहाबाद में एक बड़ी खुली जगह है आर्मी की, वहां पर एक प्रभाव दूसरी संस्था ने वहां पे कुछ कंस्ट्रक्शन कराना चाहा कि, और मैं जमाने में विद्यार्थी था तब से मैं उसको देखा देख रहा हूँ, कम खाली खाली जगह है, तो पोलो ग्राउंड के नाम से उसको लोग जानते हैं। उसको आके उस जगह खाली पड़ी हुई यहाँ कुछ कंस्ट्रक्शन करा दिया जाए। आनंद जी, कोई भी अफसर होता किसी विभाग का, टकराने की हिम्मत नहीं करता। एक मेजर जनरल साहब थे, उन्होंने कहा कि ना ये तो संभव ही नहीं है, वह खाली जगह है, हमेशा खाली रहेगी, हालांकि कोई कंस्ट्रक्शन अलाउ नहीं कर सकता मैं। मेरी उनसे निजी मुलाकात हुई, मैंने उनसे कहा कि आप क्यों इतना झगड़ा मोल लिए हुए हैं? कहा अरे, कहा मेरे सामने मेरी जगह एक इंच जगह चली जाए और आप कह रहे हैं मैं क्यों झगड़ा मोल लिए हुए हूं, मैं अपने सैनिकों को क्या मुंह दिखाऊंगा, जीते जी छोड़ दीजिए, मरने के बाद मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। ये उनके शब्द थे, मैं कहीं बोलता नहीं।
और वह यह यह घटना कम से कम पंद्रह साल पुरानी है, आज भी वो जगह खाली है, किसी कोई साहस नहीं कर पाया, जबकि एक बार वहाँ निर्माण कार्य शुरू हो गया था। उनका कि मेरी प्रतिष्ठा का सवाल है, सब सवाल कोई एक आर्मी की एक एक इंच जगह ले ले, वो हमारे उपयोग की जगह चाहिए, मैं जानता हूँ। और मेरा अपना ये मानना है कि आज भी आज भी समाज में माने मैं, सुरक्षा कर्मी पुलिस के प्रति तो उस तरह का सम्मान नहीं है, पैरामिलिट्री के प्रति उस तरह का सम्मान नहीं है, लेकिन सैन्य कर्मियों के प्रति आज भी सम्मान। अगर किसी के पड़ोस में कोई कर्नल, मेजर, कैप्टन इस तरह के भी अफसर रहते हैं तो लोग बड़े आदर से उनको देखते हैं और उनके उनके बारे में भी एक, हाँ, या किसी का निजी गुण दोष हो सकता है। कोई व्यक्ति ऐसा है जो अपने निजी लाभ के लिए कुछ कर रहा हो, क्या कर रहा हो, कोई मैं क्या आके भाषण दे रहा हो, अलग अलग का सवाल होता है। लेकिन एज ए इंस्टीट्यूशन मेरा मानना है कि अभी भी ये अधिकांश इसके सदस्य जो हैं वह एक, एक निष्ठावान और जिम्मेदार नागरिक है। उनकी अपनी जीवन शैली है, उससे हम सहमत हो सकते हैं, असहमत हो सकते हैं। यह यह आपका यह बहुत लाजमी सवाल है कि एक संस्थागत व्यवस्था होनी चाहिए। मैंने अपने शुरुआती दिनों में, अपने पत्रकारिता के शुरुआती दिनों में सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के अधिकारियों को मैं देखा था कि उनके यहाँ कोई अगर कोई सामान्य सिपाही भी सेना का उनसे मिलने चला जाए तो बड़े आदर से मिलते थे, कभी ऐसा नहीं होता। अब यह ट्रेंड जरूर मुझे दिखाई पड़ा कि वो भी बड़े अफसरों से मिलना अलग हो गया और, और एक, एक वहां के सेना के कर्मियों का, चाहे सैनिक कल्याण परिषद की भी एक बड़ी भूमिका होती थी कि वो अपने सैन्य कर्मियों का बड़ा बहुत ध्यान रखते थे कि किसी को भी, चाहे सेवा में रहो चाहे सेवा के बाद भी, उनको कोई सुविधा नहीं होनी चाहिए। उनके निजी, मैं मैं मैं, मैं कैसे बताऊं आपको, सामान्य जगह नहीं दिखाई पड़ता। मैं उन्हीं मैं मेजर जनरल साहब की बात आपसे कर रहा हूं, उनका किसी समय पता नहीं कहाँ उनका एक व्यक्ति था जो उनकी गाड़ी का ड्राइवर था और इलाहाबाद का ही रहने वाला था, उसकी बेटी की शादी थी। दोनों के रैंक में कोई तुलना नहीं है, तालमेल नहीं है। हमसे उन्होंने पूछा कि गांव कहाँ पे है, मैं, मैं उनसे मिलता रहता था कहीं ना कहीं इधर उधर। हमने कहा कि यहाँ से करीबन पड़ेगा तीस किलोमीटर। हमने क्या हो गया आपको वहाँ? कहे मुझे उस बेटी, उसकी बेटी की शादी में उससे घर जाना। एक, एक, एक अलग तरह की विरासत इस मैंने भारतीय सेना ने अपने लोगों के बीच में छोड़ी है। यह जरूर है कि इसको बनाए रखने की आवश्यकता है और लोगों तक इसको पहुंचाने की जरूरत है कि, और इसको अगर आप राजनीतिक नजरिए से देखेंगे तो मुझे लगता है कि फिर आप उसको बचा नहीं रख, बचा के नहीं रख सकते। वो दुनिया के जितने भी देश हैं जिन्होंने अपने गौरव को जिया है, उन चीजों को राजनीति के हिसाब से नहीं देखते। वो देखते हैं कि हम, ये हमारी, हमारे गौरव की चीज है। अगर रेजांगला हमने जीता है तो भारत ने जीता है। और एक मेजर शैतान सिंह की जीत भारत की जीत। और मेजर शैतान सिंह अपने लिए थोड़ी लड़ रहे थे, उनको क्या पता कि मर जाएंगे तो हम मरणोपरांत हमको वीर चक्र मिलेगा कि परमवीर चक्र मिलेगा कि भारत रत्न मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा, इसकी उनको जानकारी नहीं थी। क्या कि ना हम जाएंगे नहीं यहाँ से। और अकेला आदमी अपने जो उनका रेडियो कर्मी है उसकी गन उठा के कितने लोगों को मार डाला, वो आगे नहीं बढ़ने दिया किसी को। ये बड़ी चीज़ होती है और यही चीज़ें लोगों को प्रेरित करती है। हमारे सैनिक जो चीज़ों को छोड़ के नहीं आते, या सोचिए आप, हमने खुद अपनी, खुद मैंने देखा है कि पता आप उसी ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं, एक कोई सेना का अफसर है, जवान है, छोटा अफसर है, बड़ा अफसर है, उसको कोई चिट्ठी मिली या कोई मैसेज मिला, वो ही ट्रेन से उतर जाता है, दूसरी ट्रेन से वापस जाने लगता है कि साहब मुझे वापस जाना है, एक संदेश मुझको मिल गया। यह प्रतिबद्धता, इस तरह का कमिटमेंट, इस तरह की सेंस ऑफ़ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये मैंने एक सामान्य से लड़के में बीस उन्नीस अठारह साल के लड़के में, में बैठा देना, ये सामान्य बात थोड़े है। आप मेरे मेरे जैसा आदमी, मैं एक बार गया यहाँ देहरादून में इंडियन मिलिट्री अकेडमी के पासिंग आउट परेड देख, मतलब आप हिम्मत नहीं कर सकते कि उन बच्चों में किस तरह का साहस है, एकदम नए नए लड़के, मतलब ऐसा नहीं कि कोई पढ़ लिख के आया, एकदम नया लड़का, इंटरमीडिएट पास करके आया है, इंडिया क्वालिफाई किया और चला आया नेशनल डिफेंस एकेडमी में, के, में उसने ट्रेनिंग ली और पासिंग आउट परेड में शामिल हो रहा है। किस तरह का जज्बा उनके अंदर होता है। और उनके यहाँ जो अपने बहादुर मेजर्स के जनरल साहब के फोटोज लगे हैं, क्या सम्मान करते हैं लोग, किस तरह का जीवन जीते हैं, सामान्य जीवन थोड़े है उनका। आप कभी उस डिफेंस एकेडमी में जा करके देखिए कि उस नीचे पहाड़ी के नीचे कैसे बच्चे रहते हैं और किस जिजीविषा के साथ, किस ताकत के साथ, किस समर्पण के साथ तो पूरे अपने देश के प्रति समर्पण भाव और एक, एक अपने अपने दायित्वों के प्रति एक बहुत ज़िम्मेदारी की सोच उनके अंदर पैदा होती है। सामान्य परंपरा हमारी नहीं है और ये हम ही हैं कि दूसरे देश के सैनिकों को भी प्रशिक्षण देते हैं। तो मैं मैं मेरा अपना मानना है, मेरा अब तक का जो निजी भी अनुभव भी है कि यह समाज अपने सैनिक कर्मियों के प्रति बहुत आदर भाव रखता है। अब आज भी तमाम गिरावट के बावजूद भी, अगर आप जिसको गिरावट कहते हैं आज, मतलब आप सोचिए कि मैं कैंटोनमेंट के पास रहता हूँ, आर्मी का के बच्चों, अफसरों के बच्चों को लेकर के उनकी ट्रक में ये ड्राइवर और छोटे छोटे, हमारे ख्याल से कोई बड़ा अफसर तो होता नहीं होगा, छोटा अफसर होता है। सड़क के बाएँ तरफ़ वो ट्रक खड़ी करते हैं, दो बच्चों को उतारते हैं, गेट को बंद करते हैं, उंगली पकड़ के सड़क पार कराते हैं, उनको कॉलोनी में अंदर घुसा करके तब लौटते हैं। यह इसी समाज के नागरिक है, इसी हमारे आपके बीच के लोग हैं ये। लेकिन उनको ये लगता है कि मैं अगर किसी बच्चे को स्कूल से लिया हूँ और उनके बच्चे उसके घर छोड़ना है तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं सड़क भी सुरक्षित तरीके से पास करा, पार करा दूँ। और ये मैं रोज देखता हूँ। इस तरह इस तरह के भाव देने देखने के बाद इस, मैं सोच नहीं सकता कि ये समाज कभी भी इनके प्रति कृतज्ञ हो सकता है, कृतज्ञ हो सकता है। ये पूरा पूरा का समाज, व्यक्तिगत मेरा अनुभव है कि आज भी मतलब वो होंगे कुछ लोग ऐसे कि जो शराब और कैंटीन का सामान के लिए सैनिक अधिकारियों को देखते होंगे, लेकिन इन जनरल इन जनरल मैंने देखा है कि समाज में अभी भी मैं सेना के सेना के प्रति चाहे से कोई अफसर हो, हो बड़ा हो चाहे छोटा हो, अभी भी सम्मान है। और वह केवल और केवल शैतान सिंह जैसे जो आर्मी अफसर्स हैं जिन्होंने अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया कि हमारी ज़िम्मेदारी है। और किसी भी मौके पर आप याद कीजिए और लड़ाई छोड़ दीजिए आप, आनंद जी रोंगटे खड़े करने वाली घटना थी जब केदारनाथ का डिजास्टर हुआ था। हाँ, हथेली के चौड़ाई के बराबर सड़कें थी, उन सड़कों से सेना के जवानों ने लोगों को निकाला है जिसपे आप पैर रखने की हिम्मत नहीं कर सकते। अपनी पीठ पर लाद करके रोपवे से लोगों को निकाला, ये हमने आंख से मैंने देखा। मतलब आप सोचिए कि हमारा ये मैं ये सेना इंडियन एयरफोर्स का मैंने मैं नेपाल में रेस्क्यू ऑपरेशन देखा था। आप उस सड़क पर साइकिल से नहीं जा सकते, एक पहाड़ी के ऊपर हेलीपैड बना हुआ है कि अगर एक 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 मतलब छोटा सा टुकड़ा अगर नीचे खिसक जा तो पूरा का पूरा हेलीकॉप्टर नीचे आ जाएगा। और वहां इन भारतीय वायुसेना के जवानों ने अपने हेलीकॉप्टर को लैंड किया, रेस्क्यू के सामान उतारे, लोगों तक पहुंचाए और एक दो दिन नहीं लगातार किया। कैसे भूल सकता है कोई? और इसीलिए जिन लोगों के बीच में लोग जाकर काम कर चुके होते हैं ना, और जिनको लोगों ने देखा है, इसीलिए लगता है कि ये जो गौरव गाथा है अफसर भारतीय सेना की, ये एक एक आदमी तक पहुंचनी चाहिए और इसकी इसके इसके एक संस्थागत व्यवस्था। और मैं अभी भी आपसे कह सकता हूं कि जब तक हमारे भारतीय सेना की ये परंपराएं जीवित है, जब मानेकशॉ, क्यों हमारे मानेकशॉ का नाम हम और आप हमेशा लेते रहते हैं? हर बच्चा के, के बच्चे के में, टेक्स्ट बुक में है वो, बाकी लोगों का नाम क्यों नहीं है? जो दायित्व तो आपके पास है उस दायित्व को अगर आपने जिया है तो पीढ़ियां आपको याद करेंगी, संभव ही नहीं है। और अगर आप उससे अपने आप को वंचित रखेंगे, पीछे हटेंगे, दो घंटे में लोग आपको भूल जाएंगे कौन थे आप, क्या थे। जी।